नमस्कार मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं हिल्थ इंडिया जहां हम बात करते हैं आपके और हमारे सेहत के बारे में आज हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार वो कौन सी वज़ा है जिसके कारण मिहली के पते तो हरे होते हैं पीषने के बाद भी हरे रहते हैं लेकिन वो लगाने के बाद सूखने के बाद लाल रंग के क्यों रंग छोड़ जाते हैं हम आए देन तीस त्योहारों पर या शादियों में अपने हाथ में मिहंधी जरूर लगाते हैं लेकिन क्या आपने कभी इस बात पर गौर किया है कि जब हम महंदी की पतियों को तोड़ते हैं तो उसका रंग हरा होता है लेकिन जब हम उस महंदी को पीस कर अपने हाथों पर लगाते हैं और सूखने के बाद उसे छुरा देते हैं तो उसका रंग लाल हो जाता है क्या आपने कभी यह जाने की कोशिश की है कि ऐसा होता क्यों है अगर नहीं तो इस वीडियो को आखर तक जरूर देखेगा क्योंकि आज हम आपको बताएंगे कि पीसने के बाद मतलब महंदी के पत्ते को पीसने के बाद उसका रंग हरा से लाल क्यों हो जाता है कोई तेवहार हो या सर किसी की शादी महंदी लगाना हर लड़की की शौक होती है महंदी लगाने के बाद हाथ की सोभा ही बढ़ जाती है अगर आप मेरी बात करें तो मुझे भी महंदी लगाना बेहत पसंदे लेकिन जब महंदी का रंग हलका हो जाता है तो मुझे अच्छा नहीं लगता मेरी बात छोलिए और हम मुद्दे की बात करते हैं क्योंकि आज हम आपकी बात करते हैं देसल जब महंदी पीसी जाती है तो इसमें एक प्राकिर्तिक डाई निकलती है जिसे लसून कहा जाता है हमारी त्वचा नाखूनों और बालों में किरेचीन नाम का प्रोटीन पाया जाता है और जब हम अपने बालों या हाथों में महंदी को लगाते हैं तो लसून किरेची इनके संपर्क में आती है इसके संपर्क में आने के कारण इसके रसाइनिक प्रकिरिया शुड़ू हो जाती है और महंदी लाल-rekा हो जाता है और यह हाथ हो या बालों पर कई दिनों तक बना रहता है अगर हम बजार में महंदी खरीते हैं तो कुछ कुछ आपको पता चल गया कि किस तड़ीके से जो लसोन है और हमारे तवचा में जो के रचीन है उन दोनों के मिश्रन के कारण ही जो महंदी का रंग है वो हरा से लाल की तरफ प्रवर्तित हो जाता है आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताईएगा अगर आपने अभी तक हमारे चानल को सब्सक्राइब करें तो सब्सक्राइब कर लें फीस्बूक पीच को लाइक करें धन्यवाद सब्सक्राइब करें